Hi guys, welcome to creating wealth. तो देख लेते हैं Menon Bearings का जो है इस समय पे चार्ट क्या इंडिकेट कर रहा है। हालांकि प्रीवियस क्वार्टर में अगर बात करें तो बेरिंग सेक्टर में एक अच्छी खासी डिमांड थी और चाल देखी गई है, अर्निंग्स बहुत अच्छी खासी आती हुई दिखी है, खासकर टिमकन की। तो यहाँ पे जिस तरीके से ऑटो सेक्टर के अंदर डिमांड जो है बढ़ रही है और तेज़ी जो आ रही है, मुझे लगता है कहीं ना कहीं बेरिंग सेक्टर भी जो है एक लीड लेता हुआ दिख सकता है। तो यहाँ पे अगर पोजीशन अगर देखें तो एक अच्छी खासी पोजीशन पे स्टॉक इस समय पर ट्रेड कर रहा है। हालांकि इसने जो है अपने लाइफ टाइम हाई को अभी तक ब्रेक नहीं किया है जो 2018 में जो लगा था, लेकिन अभी इस समय पे देखेंगे तो चार्ट पैटर्न जैसा बनता हुआ दिख रहा है, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं जुलाई वाली कैंडल जिस तरीके से जो है लीड ले रही है, मतलब प्रीवियस टू मंथ की जो कैंडल जो हाई थे, जो कैंडल्स के जो हाई थे उनको जो है इसने ब्रेक किया है। और मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं धीरे धीरे करके अगर इसी तरीके से ये कैंडल जो है सर्वाइव करती रही और तेज़ी से जो है बढ़ती रही तो बहुत जल्दी जो है ये आपको हंड्रेड के ऊपर जो है ये स्टॉक देखने को मिलेगा। तो नीचे जो सपोर्ट जो काम कर रहा है वो काम किया है सत्तर रुपये का। सत्तर रुपये के सपोर्ट के साथ में जो है ये धीरे धीरे करके स्टॉक ऊपर जा रहा है। हालांकि अभी आप ये देखेंगे ये वाली जो रेड कैंडल बनी है शूटिंग स्टार, उसके बाद में स्टॉक फिसला ज़रूर है लेकिन संभल गया है। और ये आप एक एरिया ये भी आप देखें कि सत्तर रुपये पे जो स्टॉक जो है बहुत समय से काम इसने किया है। जुलाई में भी जो है ये सत्तर रुपये के आसपास ही था, तो पूरा एक साल सा हो गया इसको उतने के उतने एरिया में घूमते हुए। हालांकि बीच में ऊपर ज़रूर गया है लेकिन दोबारा से वहीं के वहीं आ चुका है। तो दोबारा से मुझे लग रहा है कि अब यहाँ से जो है ये एक अच्छा खासा जो है कम बैक करता हुआ दिख सकता है। तो बिल्कुल जो है इस स्टॉक को ध्यान में रखना चाहिए और उसी तरीके से जो है इसके अंदर पोजीशन बनानी चाहिए। Thank you for watching this video.